हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम सभी एक नया टॉपिक करने वाले हैं। आज हम सभी सीखेंगे flight adaptation in birds. So today's the topic is flight adaptations in birds. हम ये देखेंगे आज कि birds किस तरह से उड़ पाती हैं, इन्होंने अपने आप को किस तरह से अडेप्ट किया है, किस तरह से खुद को ढाला है ताकि वो आराम से आसमान में उड़ सके। तो ये टॉपिक को चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं। They have unique ability to fly. Young in nineteen fifty eight called bird as master of the air. जो birds होती हैं ये ही सिर्फ एक ऐसी वर्टिब्रेट है जो कि आसमान में उड़ सकती है। अदरवाइज आप किसी भी एनिमल को देखो और कोई एनिमल्स उड़ ही नहीं सकता। यंग नाम के एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने नाइनटीन फिफ्टी एट में birds को कहा था मास्टर ऑफ the air, क्योंकि बिल्कुल सही बात है, सिर्फ और सिर्फ birds ही है जो कि एयर में आराम से फ्लाई कर सकती हैं। They have wings, इनके पास wings है जिससे कि ये आराम से उड़ सके। इन्होंने wings को भी क्या किया है, इवॉल्व किया है, क्योंकि हमारे पास तो wings नहीं है। उनका जो forelimbs है उनका हैंड मॉडिफाइड होके wings बन चुका है। और बहुत सारे ऐसे अडेप्टेशंस है जो कि उन्होंने किए, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, जितने भी स्तर पे उन्होंने अपना अडेप्टेशन किया है ताकि वो आराम से अपना aerial mode of life को बिता सकें, आराम से हवा में उड़ सके। तो चलिए कुछ अडेप्टेशंस आज हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशंस, यानी कि अगर हम किसी बर्ड को देखते हैं बाहरी रूप से हम में और उनमें क्या फ़र्क है, उनका किस तरह का बॉडी का शेप है, उनमें क्या क्या चीज़ ऐसी प्रेजेंट है जो कि अदर एनिमल्स में नहीं है। तो उनकी मॉर्फोलॉजी क्या कहती है। सबसे पहले इनका बॉडी का शेप, इनका जो बॉडी का शेप होता है वो बिल्कुल स्ट्रीम लाइंड और स्पिंडल बॉडी होती है, स्पिंडल शेप की, यानी कि कुछ इस तरह की बॉडी होती है, streamlined and spindle shape, ताकि ये आराम से एयर में तैर सके, उड़ सके, ठीक है, आराम से एयर फ्रिक्शन को कम कर सके और आराम से मूव कर सके। और इसी तरह का कुछ स्ट्रक्चर हमें फ़िश में भी देखने को मिलता है। फिशेस भी जो होती हैं वो वाटर में आराम से तैर सकती हैं, तो ये streamline body, spindle shaped body आराम से इन्हें उड़ने में मदद करती हैं। दूसरा, compact body.
इनकी बॉडी बहुत ही कॉम्पैक्ट होती है, ठीक है। इनके जितने भी ऑर्गन्स हैं, dorsally and ventrally heavy to maintain balance in the air, and their wings are attached on thorax, high position of light organs. तो इनकी जो पूरा बॉडी है वो बिल्कुल समटा हुआ है, कॉम्पैक्ट है, ठीक है। इनकी जो बोन्स है वो हल्की होती है और जो हैवी ऑर्गन्स है वो वेंट्रली सिचुएटेड है, ठीक है। वेंट्रली यानी कि बेली की साइड, और जो हल्के चीज़ें हैं वो डॉर्सली यानी कि जो उनकी ऊपर की रीढ़ की हड्डी है डॉर्सल साइड, और वेंट्रल साइड में उनका सारा ऑर्गन्स है, digestive system है और जितने भी सिस्टम्स है वो वेंट्रली होते हैं। तो कुछ इस तरह से होता है बर्ड का स्ट्रक्चर। और फिर थॉरेक्स के पास इनमें wings होता है। हमने भी जो इंसानों ने एरोप्लेन बनाया है वो कुछ इसी तरह से बर्ड को ही देख के हम लोगों ने भी ये स्ट्रक्चर बनाया है। हल्के ऑर्गन्स जैसे कि लंग्स, एयर सैक्स, ये सभी हाई पोजीशंस पे होते हैं, बिल्कुल नेक के पास। और और भी बहुत सारे फीचर्स है जो कि इन्हें उड़ने में मदद करते हैं। सबसे important body covering of feathers, इनकी पूरी बॉडी जो है पंखों से कवर होती है, feathers होते हैं इनमें। ये feathers बहुत ही स्मूथ होते हैं और ये बैकवर्ड डायरेक्टेड होते हैं। जितना भी पंख होगा वो क्या होता है, शरीर में पीछे की तरफ ऐसे इस तरह से सिचुएटेड होता है पूरा जितना भी पंख होता है, जिससे कि बॉडी स्ट्रीमलाइंड बनती है और ये भी आराम से एयर में बिना फ्रिक्शन के उड़ सके, बिना किसी एफर्ट के ये आराम से मूव कर सके एयर में। इससे इनका बॉडी भी हल्का होता है और साथ ही साथ इनकी बॉडी को हीट प्रोवाइड होती है, इंसुलेशन का भी काम करता है ताकि इनकी जो बॉडी है उनसे हीट कम रिलीज, यानी कि ये टेम्परेचर मेंटेन करने में भी हेल्प कर रहा है। जो पक्षी बर्फीली जगहों पे हाई ऑल्टीट्यूड्स पे रहते हैं उन सभी को feathers ज़्यादा होते हैं। Forelimbs modified into wings, इनका जो फोरलिम्स है वो मॉडिफाइड होके wings बन चुका है। इनका जो हाथ है वो wings बन गया है। जो इनका फोरलिम्स है वो बहुत ही यूनिक और पावरफुल है ताकि ये आराम से उड़ सके। ये जो इनका wings होता है इसमें बहुत सारे बोन्स होते हैं, मसल्स होते हैं, feathers होते हैं, तब जाके ये wings जो है ये अच्छा सा यूनिक सा एक फीचर बन जाता है इनका, जिससे कि ये आराम से हवा में उड़ सके। विंग्स से क्या होता है, इनकी जब विंग्स होती है इनकी बॉडी से भी काफ़ी लंबी होती है, तभी ये आराम से उड़ सकते हैं। इसका जो लोअर सरफेस है वो कॉन्केव होता है, विंग्स का जो लोअर सरफेस है वो कॉन्केव होता है और अपर सरफेस कॉन्वेक्स होता है। कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है इनका, जिससे कि ये आराम से मूव कर सके, दाएं बाएं आराम से ऊपर नीचे उड़ सकती हैं, जिससे कि ये, और इससे एयर प्रेशर भी ये मेंटेन करती हैं। इन्हें पता है कि किस दिशा में जाना है, किस स्पीड से जाना है, इन सब सभी चीज़ों पे ये अपने विंग्स के कारण ही कंट्रोल कर पाती हैं। Next point is short tail. आमतौर पे अदर एनिमल्स जो है, डॉग, कैट, इन सभी का जो टेल बोन होता है वो बहुत लंबा होता है, टेल लंबा है, बट इनका जो टेल है वो छोटा सा होता है, शॉर्ट मस्कुलर टेल, और इसमें बहुत सारे feathers होते हैं, ठीक है, कॉडल feathers होते हैं। इनकी पूंछ छोटी होती है पर इनका जो पंख होता है वो काफ़ी उसमें लगा हुआ रहता है, जो कि स्टीयरिंग का काम करता है। जैसे हम गाड़ी चलाते हैं तो स्टीयरिंग यूज़ करते हैं, उसी तरह ये अपना जो टेल है उसको एज अ स्टीयरिंग यूज़ करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट is beak. इनकी जो चोंच होती है, चूँकि इनका फोर लिम्स तो विंग्स बन गया है, तो हाथ से जब हम खाना खाते वो तो ये विंग्स से कर नहीं सकते हैं, तो इनके पास होता है beak, जो कि इनका फोर लिम्स का काम कर देता है। ये आराम से खाना खा सकती हैं, कुछ भी चीज़ें उठा के नेस्ट बना सकती हैं, तो इनका जो भी काम फोर लिम्स से होना चाहिए वो इनके beak से होता है। तो beak का काम जो फोर लिम्स का था वो beak कर देता है। beak को बिल भी कहते हैं। Next is mobile neck and head. इनकी जो नेक होती है वो बहुत ही ज़्यादा मूवेबल होती है, काफ़ी घूम जाती है, बहुत ही फ्लेक्सिबल नेक है इनकी, जिससे कि ये आराम से मूव कर सके। Then bipedal locomotion, यानी कि दो पैरों पर चलना। इन्होंने भी दो पैरों पर चलना सीख लिया। इनका जो लोकोमोशन होता है वो ये अपने लेग्स से करती हैं, ना कि फोर लिम्स का यूज़ करती हैं। और भी चार पैरों वाले जानवर होते हैं, बट ये बाईपेडल है, यानी कि ये अपने पैरों पर चलती है, ठीक है, टू लेग्स हाइंड लिम्स पे चलती है। Next perching. इनका जो पैर है, हाइंड लिम्स है, वो इतना अच्छे से खुद को आर्बोरियल यानी कि पेड़ पर रहने के लिए, चूँकि ये पेड़ पे अपना घोंसला बनाती है, पेड़ की टहनियों पर रहती हैं, तो ये बहुत ही अच्छे से इन्होंने perching सीख लिया है। ये आराम से अपने टोज़ को इस तरह से टहनियों पे रैप करती हैं कि ये गिरती ही नहीं हैं।
इवन ये सो भी जाती हैं तो भी वो पेड़ से नहीं गिर सकती। तो इन्होंने अपने आप को बहुत ही अच्छे से perching के लिए, यानी कि जो लेग के मसल्स है, टोज़ है इनका, वो सब अडेप्ट हो चुका है perching के लिए। तो हमने इनका मॉर्फोलॉजिकल adaptations देख लिया। अब एनाटॉमिकल, इनके शरीर के अंदर में क्या क्या ऑर्गन्स ने खुद को अडेप्ट किया है जिससे कि ये आराम से फ्लाइट कर सके, उड़ सके। तो सबसे पहली चीज़ इनका एंडोस्केलेटन। इनका जो अंदर का हड्डी का ढांचा है ये बहुत ही लाइट होता है, लाइट वेट। एक तो स्ट्रांग होता है इनका स्केलेटन और हल्का भी होता है, तभी ये आसमान में उड़ पाती हैं। क्योंकि इनकी जो बोन्स होती है they are pneumatic, यानी कि हॉलो, अंदर से इनकी जो बोन्स होती है वो खोखली होती है। बोन मैरो की जगह इनके बोन्स के अंदर एयर सैक्स प्रेजेंट होते हैं, जिससे कि इनका जो हड्डी है वो स्केलेटन हल्का हो जाता है। इनका स्कल बोन भी काफ़ी पतला है। इनमें तीथ तो होता ही नहीं, इनमें सिर्फ और सिर्फ beak होता है, चोंच होती है। और इनमें एक स्टर्नम ब्रेस्ट बोन है जो कि बहुत सारे फ्लाइट मसल्स से जुड़ा होता है, जिससे कि ये आराम से उड़ सके। नेक्स्ट फ्लाइट मसल्स, इनमें बहुत सारे ऐसे मसल्स हैं जो कि इन्हें उड़ने में मदद करती हैं, ठीक है। तो इनका जो बैक का डॉर्सल का जो मसल्स है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाता है। और ये जो फ्लाइट मसल्स होते हैं ये ब्रेस्ट के साइड पे होते हैं, ये बहुत अच्छे से डेवलप होते हैं। करीबन इनका बॉडी का वन सिक्स्थ वेट सिर्फ और सिर्फ फ्लाइट मसल्स का होता है, जो कि इन्हें उड़ने में मदद करता है। फ्लाइट मसल्स ये स्ट्राइएटेड मसल्स है, ऑब्वियसली वॉलेंटरी काम करते हैं, यानी कि ये जब उड़ना चाहे तब ये उड़ेंगी with the help of their flight muscles. और इन मसल्स को और भी बहुत सारे जो अदर मसल्स है वो हेल्प करते हैं, सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट digestive system. इनका digestive system किस तरह से डेवलप है, देखिए इनका जो मेटाबॉलिज्म है वो काफ़ी हाई रेट में है, क्योंकि इन्हें उड़ना है ऑब्वियसली, तो इन्हें ज़्यादा मेटाबॉलिज्म इनका होता है शरीर में, तो फूड जल्दी जल्दी पचता है। तो इन सभी के कारण इनका digestive system बहुत ही डेवलप है। और एक चीज़ है कि इनमें रेक्टम होता नहीं है, या तो बहुत ही छोटा है या रेक्टम समझ ही नहीं है, क्योंकि अगर ये अपने रेक्टम में फीसिस को इकट्ठा करना शुरू कर दे तो इनका बॉडी वेट क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो ये फीसिस को रेक्टम में इकट्ठा ही नहीं करती हैं, जिससे कि इसका वेट बढ़े।
Next, respiratory system. Birds में जो लंग्स होता है उसमें बहुत सारे एयर सैक्स प्रेजेंट होते हैं जो कि इसे रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं और पूरी बॉडी में जल्द से जल्द ऑक्सीजन को पहुंचाते हैं एयर सैक्स। ये जो एयर सैक्स है इसके कारण birds जब ज़मीन पे होती है उसके मुकाबले ये जब भी आसमान पे होती है तब ये ज़्यादा अच्छे से सांस ले पाती है due to presence of the air sacs. So ये पूरी बॉडी में, बॉडी टिश्यूज़ में ऑक्सीजन का सप्लाई करती है क्योंकि इनका मेटाबॉलिक रेट हाई है। Next point, warm blooded. Birds जो होती हैं वो वार्म ब्लडेड एनिमल्स है हमारी तरह। इनका यानी कि बॉडी टेम्परेचर होता है कांस्टेंट होता है, ये एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज नहीं होता है। तो इसके वजह से ये हाई ऑल्टीट्यूड में भी आराम से उड़ सकती हैं, इन्हें ठंड नहीं लगती, इनके पास feathers भी है। Circulatory system, इनका जो circulatory system है, चूँकि इन्हें जल्द से जल्द ब्लड को हर टिश्यूज़ तक पहुंचाना है, ऑक्सीजन की सप्लाई भी करानी है, तो इनमें इनका जो हार्ट है वो भी फोर चैम्बर का है और डबल सर्कुलेशन, जैसे हम लोगों में डबल सर्कुलेशन होता है हार्ट में, यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग मूव करेगी और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग मूव करेगी, इस तरह का इनमें भी होता है। काफ़ी संख्या में हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है इनके पास, क्योंकि इन्हें ऑक्सीजन की सप्लाई करानी और हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का सप्लाई करता है। ठीक है, तो इनके जो रेड ब्लड सेल्स है उसमें हीमोग्लोबिन काफ़ी मात्रा में पाया जाता है ताकि आराम से इनका बॉडी टिश्यूज़ में रेस्पिरेशन हो सके, एरेशन हो जाए। Next is excretory system. इनमें यूरिनरी ब्लैडर भी नहीं होता है, क्योंकि इनमें जब फीसीज स्टोर करने के लिए रेक्टम नहीं है तो रेक्टम बहुत शॉर्ट होता है, तो इन ये अपना फीकल मैटर भी स्टोर नहीं करती हैं ज़्यादा और यूरिनरी ब्लैडर, यूरिन भी इनमें फॉर्म नहीं होता है। तो इनका जो किडनी का यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है ये बहुत सारे वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है, बहुत ही कम इनमें यूरिन फॉर्म होता है। तो इनका जो फीकल मैटर है, इनका जो एक्सक्रीटा है वो सेमी सॉलिड होता है, एक पेस्ट के जैसा होता है इनका जो एक्सक्रीटरी मटेरियल है, जिसमें फीसीज और कुछ लिक्विड पार्ट होता है, पेस्ट के जैसा इनका एक्सक्रीटा निकलता है। और इसमें नाइट्रोजीनस वेस्ट जो होते हैं वो भी लेस टॉक्सिक होता है। इनका जो नाइट्रोजीनस वेस्ट है यूरिक एसिड और यूरेट्स होता है। हम लोगों में यूरिया है, इनमें होता है यूरिक एसिड, और इनमें यूरिनरी ब्लैडर नहीं है तो इससे भी इनका शरीर का वेट कम हो जाता है, जिससे कि ये आराम से उड़ सके।
तो चूंकि इनका जो एक्सक्रीटरी जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो यूरिक एसिड यूरेट्स है, इन्हें यूरिकोटेलिक एक्सक्रीशन ऑर्गेनिज्म कह सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ब्रेन एंड सेंस ऑर्गन्स। इनका जो ब्रेन है, सेरेब्रम पार्ट, ये बहुत ही well डेवलप्ड है और सेरेब्रम भी बहुत लार्ज होता है और ये wings के मूवमेंट को पूरा अच्छे से कंट्रोल करता है। तो इनका ब्रेन और सेंस ऑर्गन्स भी काफ़ी अच्छे से well डेवलप है। इनका जो आई होता है वो काफ़ी बड़ा होता है और जो ऑप्टिक लोब्स है आई से अटैच्ड वो भी बड़े होते हैं, जिससे कि ये आराम से फ्लाइट के समय सब चीज़ों को देख सके। Next, reproductive organs. इनका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है मोस्टली फीमेल में क्या होता है, एक ही ओवरी होती है, ज़्यादातर पेयर में ओवरी होती है ऑर्गेनिज्म में, बट इनका एक ही होता है, सिंगल होता है ओवरी फीमेल्स में, लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होता है, जिससे कि ये वेट को कम कर सके। इससे भी इनका हल्का फुल्का वेट कम हो जाता है। ये भी इन्हें flight adaptations में हेल्प करता है। यहाँ पे मैंने फिगर बनाया है, flight adaptation के लिए आप ये फिगर बना सकते हो, जिसमें हम दिखाते हैं कि इनके पास beak प्रेजेंट है, फ्लाइट मसल्स यहाँ पे होते हैं ब्रेस्ट के पास। इनका जो फोरलिम्स है, जो इनका हाथ है वो wings में मॉडिफाई हो चुका है। इनका जो बोन है, स्केलेटल है सिस्टम, ये सब न्यूमैटिक है, यानी कि हॉलो है, खोखला है अंदर से। इनका जो हाइंड लिम्ब है वो bipedal locomotion के लिए अडेप्ट कर चुका है और perching में भी हेल्प करता है इन्हें ट्री में आराम से रहने के लिए। इनका जो टेल है वो काफ़ी छोटा होता है और इसमें बहुत सारे रेक्ट्राइसेस यानी कि feathers होते हैं, कॉर्डल feathers, टेल में feathers होते हैं। ये जो इनका फेदर है ये इंसुलेटिंग का काम कर रहा है, इंसुलेशन, इन्हें हीट भी प्रोवाइड कराता है। इनकी बॉडी स्पिंडल शेप की है, स्ट्रीम लाइंड स्पिंडल शेप की compact body है और इनका जो नेक है वो मोबाइल नेक है, ये काफ़ी मूवेबल है और फ्लेक्सिबल है। तो दोस्तों यही है हमारा आज का topic flight adaptation in birds, कि birds ने अपने आप को किस तरह से अडेप्ट किया है ताकि वो आराम से आसमानों में उड़ सके। तो सबसे पहले हमने इनका बाहरी मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन देखा कि इनका बॉडी का शेप स्पिंडल शेप का होता है, इनकी बॉडी कॉम्पैक्ट होती है जिससे कि ये आराम से फ्लाइट कर सके। सबसे इम्पॉर्टेंट इनकी पूरी बॉडी feathers से कवर होती है। उसके बाद हमने देखा कि इनका जो forelimbs है वो wings में मॉडिफाइड हो चुका है। It is also very important character जो कि इन्हें उड़ने में मदद करता है। इनका टेल बहुत ही छोटा होता है और टेल में feathers प्रेजेंट होते हैं, कॉडल feathers. इनमें चोंच होती है जो कि forelimbs का काम संभालता है। इनका जो नेक है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल है, ये लेग्स पे bipedal locomotion करते हैं और perching में भी इनका जो हाइंड लिम्स है वो काफ़ी अडेप्ट हो चुका है, जिससे कि ट्री पे ये अपना आर्बोरियल लाइफ बिता सके। उसके बाद हमने इसका अंदर का एनाटॉमिकल अडेप्टेशन देखा कि ये किस तरह से इनका जो स्केलेटन है वो काफ़ी हॉलो है, लाइट वेट है, खोखला है और बहुत सारे फ्लाइट मसल्स होते हैं इनके ब्रेस्ट के सामने रीजन में, जिससे कि ये आराम से उड़ सके। इनका digestive system हमने देखा कि ये भी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और इनमें रेक्टम भी बहुत ही छोटा है, ना के बराबर। respiratory system में इनमें एयर सैक्स है जो कि इन्हें ऑक्सीजन की सप्लाई करता है। Then इनका वार्म ब्लडेड एक फीचर है जिससे कि इनकी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रहता है। इनमें circulatory system फोर चैम्बर का हार्ट है। इनमें हीमोग्लोबिन्स इनमें बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होता है ताकि ये आराम से ऑक्सीजन की सप्लाई कर सके। excretory system में इनमें यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता है और ये यूरिकोटेलिक है। इनका जो नाइट्रोजनस वेस्ट निकलता है यूरिक एसिड, और ये एक पेस्ट के जैसा निकल रहा है। Then हमने इसका ब्रेन और सेंस ऑर्गन देखा कि इनका जो ब्रेन का पार्ट है सेरेब्रम, सेरेबेलम, ये भी डेवलप है। इनका जो आईज़ है, ऑप्टिक लोब्स, ये सब भी अच्छे से डेवलप है। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में फीमेल birds में ओवरी एक ही होती है लेफ्ट साइड में, पेयर में ना होकर के सिर्फ और सिर्फ एक होती हैं। और फिर हमने ये फिगर देखा। दोस्तों अगर आपको मेरे ये टॉपिक पसंद आया हो, समझ आया हो आपको अगर ये टॉपिक, तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए इसे, कमेंट्स में ज़रूर बताइए। Thank you so much everyone.